ओम शांति।
इन लक्ष्मी को कितने सुख हैं, हीरे ज्वारा धन बहुत रहता है, धन है तो सुख भी है। यहाँ तुम भेंट कर सकते हो, वहां नहीं कर सकेंगे। यहाँ की बातें वहां सब भूल जाएंगे, वहां इमर्ज ही नहीं होता, इमर्ज ही नहीं होता। जैसे कोई आपके पास समस्या आती है, वो समस्या दूर हो जाती है, तो जैसे वो भूल जाती है ना कि क्या समस्या थी, ऐसे ही वहां पर है। आज आपको मालूम है कि दुख क्या होता है, आज आपको मालूम है सुख क्या होता है, आज आपको मालूम है कि धन क्या होता है, आज आपको मालूम है कि ये क्या होता है, ये साधन क्या होता है। ये आज पता है, कल क्या पता है? कल कुछ भी नहीं पता है। क्यों? क्योंकि सब कुछ तो सामने है। जब सब कुछ है तो फिर चाहना कैसी? इसलिए इच्छा मात्र विद्या भी बनना होता है, श्रीमत का कहना अभी मानना होता है, क्योंकि वहां तो मत की जरूरत ही नहीं पड़ती। ऐसा नहीं है कि कुछ डिफिकल्टी है, लेकिन ये राजधानी स्थापित होनी है तो उसमें सब तरह की कैटेगरी चाहिए। लेकिन आप महाराजा महारानी बन सकते हो, लेकिन अगर बाप का कहना नहीं मानते हो तो फिर कैटेगरी बहुत है। तुम याद कम करते हो और प्राप्त सब कुछ करना चाहते हो, कहना कम मानते हो और चाहिए सब कुछ। इसीलिए तुम्हें मेहनत भी जास्ती लगती है, वरना प्यार में तो मेहनत नहीं लगती है। इस समय तुमको देही अभिमानी बनना है, यही मेहनत है। बिगर मेहनत तो कुछ मिलता नहीं, नहीं मिलता ना। है भी बहुत सहज। तो देखो दोनों बातें हैं, मेहनत है पर सहज भी बहुत है। अब सहज उसके लिए जिसका प्यार जास्ती है, और जो सिर्फ मेहनत कर रहा है, प्यार को नहीं बढ़ाता है, कहना नहीं मानता है, उसके लिए मेहनत जास्ती है। है तो बहुत सहज। घर में रहते भी बुद्धि में आ जाएगा, ये तो बहुत अच्छी राइट बात है। चाहे घर में रह रहे हो, चाहे Baba के साथ में सेंटर पे अगर आप रहते हो तो Baba के साथ समर्पित तो मना, ऐसे कहा जाता है ना कि Baba के पास समर्पित हो गए। लेकिन अगर घर में भी रहते हैं और बुद्धि में Baba है तो ये सब कुछ समझ में आ जाता है, और सब समझ आ जाता है कि ये तो बात सारी राइट है। क्योंकि देखो आज नहीं तो कल तो सबने आना है। आपको चांस है पहले अपने आप को बनाने का, सबको चांस नहीं मिलेगा अपने को बनाने का, वो तो समय परमान पति से पावन हो जाएंगे। लेकिन जो रियली में पावन बनते हैं, जो कहना मान के पावन बनते हैं, वही ऊंच पद पाते हैं। इसीलिए तो पोजीशंस हैं। बाप के फरमान पर चले तो पावन बन सकते हैं, कहना ही नहीं मानेंगे तो पावन कैसे बनेंगे? और जो कहना मानते हैं ना, वही पावन बनते हैं। बनेंगे भी जरूर, पुरुषार्थ की बात है, है बहुत सहज।
साथ ही बताते हैं, है बहुत सहज। लेकिन ये डिफिकल्टी आती कहाँ से है? जब प्यार कम होता है, व्यर्थ की बातों में ध्यान ज्यादा होता है, तो मेहनत भी ज्यादा लगती है। पर है वो सहज। भगवान की श्रीमत आपको आज मिलती है तो वर्तमान में और संगम युग पर जो कहना मानता है वही माला माल बनता है।
ओम शांति।